जय हिंद दोस्तों, दो वर्ड यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे हम। पहला वर्ड है आपका समय और दूसरा वर्ड है आपका समझ। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, समय और समझ जो होता है ना, दोनों एक साथ खुशकिस्मत लोगों को ही मिलता है, क्योंकि अक्सर समय पर समझ नहीं आती है और समझ आने पर समय निकल जाता है। वही चीज़ होता है स्टूडेंट्स के साथ। स्टूडेंट्स समझते हैं कि अभी काफ़ी समय है, ये उनकी समझ नहीं आने का कारण है। अब जब समझ आता है कि नहीं एग्ज़ाम अब नज़दीक आ गया है, पढ़ाई कर लेना चाहिए, तो समय पास नहीं रहता है। इसलिए अभी भी वक्त है, अभी भी आप लोग अपने पढ़ाई पे ध्यान दो, क्योंकि अलेवेंथ में भी लोग फेल होते हैं। तो स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 का hindi core का जो आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए आता है, इसको जो है हम लोग देखने वाले हैं, इसका 2023 का ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर और उसका आंसर। वीडियो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन किस किस लेवल का एग्जाम में आता है, क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आता है, क्या ग्रामर के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं या फिर पैसेज कितना आता है, ये सब आज के इस वीडियो में आप देख पाओगे। और कभी-कभी होता यह है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हूबहू छाप दिया जाता है। तो वीडियो कुल मिलाकर इंपॉर्टेंट होने वाला है, शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाली आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में हमने WhatsApp group का लिंक डाल दिया है, तो वहां जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए क्या है आपके स्क्रीन पर। आपको एक बात और बता देना चाहते हैं, आपको वहां पर सिर्फ और सिर्फ एक घंटा ही समय मिलने वाला है 40 प्रश्नों के लिए, क्योंकि एक एक दिन में दो दो पेपर, तीन तीन पेपर वो लोग करवाएगा। ठीक है, चलिए देखिए, सबसे पहले जो आपको खंड को यानी कि ग्रुप ए में क्वेश्चन विभाजित होगा, वहाँ पर आपसे कहा जाएगा निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या 1 से 4 के लिए सही विकल्प का आपको चयन करना है, सही ऑप्शन चुनना है। और कभी-कभी क्या होता है, रिपीटेड होता है क्वेश्चन, इसलिए हम जो है क्वेश्चन बिल्कुल धैर्य से पूरा आदम आराम से पढ़ाएंगे। अभी काफ़ी समय है आप लोगों का एग्जाम के लिए, 3-4 महीना है, तो आप लोग आराम से तैयारी करो। ठीक है, नौजवानों, आज का युग धर्म शक्ति का उपासना है, बस बहुत अब हो चुकी है शांति की चर्चा यहाँ पर, हो चुकी अति ही अहिंसा तत्व की चर्चा यहाँ पर। ये मधुर सिद्धांत रक्षा देश की पर कर ना पाए, ऐतिहासिक सत्य है ये सत्य अब पहचानना है। सबसे पहला सवाल देखिए यहाँ पे पूछा गया कि कवि किसे संबोधित कर रहा है, कवि किसे संबोधित कर रहा था। देखिए नौजवानों की बात हो रहा था तो कवि जो है नौजवानों को संबोधित कर रहा है। दूसरा है कवि किसकी उपासना की बात करता है, तो कवि जो है वो उपासना की जो बात कर रहा है वो शक्ति की उपासना की बात कर रहा है। वर्तमान युग का धर्म क्या है, अब वर्तमान जो युग है उसका क्या धर्म है, तो उसका शक्ति का प्रयोग करना ही धर्म है।
प्रस्तुत कविता का शीर्षक क्या है? अब इसका टाइटल आपको बताना है। तो इसका जो टाइटल है शक्ति का प्रयोग, याद रखिएगा। अगर ये पैसेज आपका रिपीट करता है तो आपको इसका आंसर करके आना है। दूसरा देखिए क्या कह रहा है आपका, कहीं निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या पाँच से आठ के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। यानी अगर आप इसको ध्यानपूर्वक पढ़ोगे तो तीन प्रश्नों का उत्तर दे पाओगे, इसलिए ध्यानपूर्वक पढ़ना है। पर्यावरण की समृद्धि से मन एवं भावना का सहज विकास होता है। पर्यावरण और भावना के बीच बड़ा सूक्ष्म और संवेदनशील संबंध होता है। आज की स्थिति में जिस तरह शारीरिक और मानसिक रोगों की बाढ़ आ गई है, इसका मुख्य कारण है पर्यावरण का विनाश है। प्रातः पक्षियों की चहचहाट से मन खिल जाता था। शाम की गोधूली बेला में उड़ती धूल प्रदूषण नहीं फैलाती थी, बल्कि उसमें मिट्टी की भीनी खुशबू समाहित होती थी, जो मन प्राण को तृप्त ही नहीं देती बल्कि पंच तत्वों का संतुलन भी कायम रखती थी। आज स्वार्थ केंद्रित मन सब कुछ हड़प कर लेना चाहता है, ठीक है। बटोरने की इस बेतहाशा आकांक्षा ने हमें विषाद से भर दिया है। बाहरी साधनों के ढेर से हम भीतर से प्रेत के प्रेत के समान अतृप्त हो गए हैं तथा मन रोगों से ग्रस्त होकर बुरी तरह आक्रांत हो चुके हैं। इनमें इनसे उभरने का एकमात्र उपाय है कि हम पुनः पर्यावरण को समृद्ध बनाएं। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन में कह रहा है कि पर्यावरण की समृद्धि से किसका सहज विकास होता है? राइट आंसर मन और भावना का। किसका होता है? मन और भावना का। शारीरिक और मानसिक रोगों का मुख्य कारण क्या है? तो शारीरिक और मानसिक रोगों का जो मुख्य कारण है पर्यावरण का विनाश, ठीक है। नेक्स्ट है मिट्टी की भीनी खुशबू किस समय आती थी? तो मिट्टी की जो भीनी खुशबू आती थी गोधूली वेला के समय, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है आपका शारीरिक और मानसिक रोगों से बचने का एकमात्र उपाय क्या है? तो इसका जो एकमात्र उपाय है वो है पर्यावरण समृद्धि, ऑप्शन चार। अब ग्रुप बी की बात करें तो खंडखों में अभिव्यक्ति और माध्यम से आपको दिया गया है। ये आपके जो है बुक का एक चैप्टर है, वहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, ठीक है। चलिए, और इसके साथ ही मैं यहाँ पे थोड़ी सी जानकारी आप लोगों को दूंगा कि मैंने अपने चैनल के माध्यम से और आप लोगों के हिस्ट्री के लिए, याद रखिएगा जिसका भी हिस्ट्री है, हिस्ट्री के लिए 200 मोस्ट इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू तैयार करवाया है जो पीडीएफ के फॉर्म में है। आप उसको टेस्ट लगा सकते हो, उसको एग्ज़ाम में जाने से पहले एक बार प्रैक्टिस कर सकते हो। उस पीडीएफ में 200 क्वेश्चन होंगे, ठीक है। और साथ ही साथ इसके अलावा थ्री मॉडल क्वेश्चन पेपर आपको प्रीवियस ईयर का प्रोवाइड करवा देंगे, जिसमें 120 क्वेश्चन अलग से होंगे। तो 200 क्वेश्चन और 120 टोटल आपके 350 क्वेश्चन हो जाएंगे हिस्ट्री का, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। जिस किसी को भी लेना होगा वो हमारे व्हाट्सएप पे संपर्क कर सकते हैं, न्यूनतम कॉस्ट देकर के आप उसको प्राप्त कर सकते हो। चलिए अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे, ठीक है। जनसंचार माध्यम में रिपोर्टर को हिंदी में क्या कहते हैं? तो हिंदी में इसको क्या कहा जाता है? तो संवाददाता कहते हैं, ठीक है। समाचार लेखन में निम्नलिखित में से किनकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है? तो यहाँ पे जो भूमिका संपादक मंडल की भूमिका महत्वपूर्ण होती है। सरकार के कामकाज पर निगाह रखना और उनकी गड़बड़ियों को उजागर करना क्या कहलाता है? तो ये जो कहलाएगा आपका वॉच डॉग पत्रकारिता कहलाएगा। सचिवालय के सभी पत्र लिखे जाते हैं, सचिवालय के जो सभी पत्र लिखे जाते हैं उत्तम पुरुषों पुरुष में लिखे जाते हैं। संचार के मुद्रण, याद रखिएगा, संचार के मुद्रण माध्यम में किसे शामिल किया जाता है? तो इसको जो शामिल किया जाता है समाचार पत्र, पत्रिकाएं, पम्पलेट्स और इनमें से सभी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका, निबंध का अर्थ क्या होता है? तो निबंध का जो अर्थ होता है वो होता है बांधना। निबंध का अर्थ क्या होता है? वो बांधना होता है। अगला सवाल है हमारा, ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन नंबर आइए फिफ्टीन पे। इसमें कह रहा है कि लोकतंत्र के अविभाज्य अंग के रूप में किसे जाना जाता है? ये सब सवाल इंपॉर्टेंट है बाबू, क्योंकि ये सब सवाल जो है सीमित है और यही सब सवाल जो है रिपीट करता है एग्जाम में। तो पत्रकारिता को। समाचार पत्र में कितने ककार होते हैं, ठीक है, यानी समाचार पत्र कितने प्रकार के होते हैं, ये स्पेलिंग ठीक है, ककार नहीं होगा प्रकार होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें छः प्रकार के, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो एक दृश्य माध्यम नहीं है, बल्कि रेडियो क्या है? रेडियो दृश्य नहीं है, रेडियो पे हम लोग देखते नहीं, ये श्रव्य माध्यम है, सिर्फ सुनते हैं, ठीक है। संचार का प्रमुख उद्देश्य क्या होता है? तो संचार का जो प्रमुख उद्देश्य होता है सूचनाओं का परस्पर बांटना, विचारों की अभिव्यक्ति, जिज्ञासाओं का समाधान, इनमें से सभी हो जाएगा ऑप्शन चार इसका राइट आंसर। अगर हम बात करें ग्रुप सी में, तो ग्रुप सी में देखिए आपको क्या कह रहा है, कह रहा है कि निम्नलिखित पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या उन्नीस और बाईस के लिए सही विकल्प का चयन करना है। अब इसको ध्यान से पढ़ लीजिए आप लोग। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई, छोड़ी दही कुल की कानी कहाँ करी है कोई, संत, संतन ठीक बैठी बैठी लोक लाज खोई। अब देखिए प्रस्तुत काव्यांश के रचयिता कौन है? अब आपसे इसका राइटर का नाम पूछ लेगा, तो राइटर हो जाएगा इसका मीराबाई। तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि किसका राइटर कौन है। गोपाल शब्द का प्रयोग सर पर प्रयोग जो है किसके लिए किया गया है? तो गोपाल आप लोगों को पता ही, फेमस चीज़ है, तो ये तो है कृष्ण के लिए प्रयोग होता है। कुल की कानी का अर्थ क्या होता है? तो कुल की जो कानी होती है उसका अर्थ होता है परिवार की मर्यादा। क्या होता है? परिवार की मर्यादा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में मीराबाई ने अपना पति किसे स्वीकार किया है? तो मीराबाई ने अपना पति कृष्ण को स्वीकार कर लिया है, ठीक है। प्रतिक्षण नूतन वेश कौन बदल रहा है? तो ये जो बदल रहा है ये नील समुद्र बदल रहा है, ऑप्शन एक इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आ जाइए ट्वेंटी फोर में, कह रहा है आपसे कि जीवन के अंतिम दिनों में मीराबाई कहाँ चली गई? तो जीवन के अंतिम दिनों में मीराबाई द्वारिका चली गई थी। कहाँ चली गई थी? द्वारिका चली गई थी। घर की याद कविता ने किस दौरान लिखी है? तो घर की याद कविता ने किस दौरान लिखी है? तो जेल प्रवास के दौरान लिखी है, ऑप्शन चार हो जाएगा।
किसी जुगनू की लौ में पढ़ना का अर्थ क्या होगा? यानी जुगनू की लौ में जो पढ़ते हैं उसका अर्थ क्या होगा? तो साधनहीनता की स्थिति में गुजरना, यानी उसके पास कोई सुविधा नहीं है, ठीक है। और जुगनू आप लोग पता नहीं, जानते हुए नहीं, एक कीड़ा होता है जो उड़ते रहता है आसमान में और लाइट करता है, ठीक है। आओ मिलकर बचाएं कविता के अनुसार रोने के लिए कितना एकांत बचाना चाहिए? तो रोने के लिए पॉकेट भर एकांत जरूर बचाना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे कह रहे हैं, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या अट्ठाईस से इकतीस के लिए सही विकल्प का चयन कीजिए। यानी कि बहुत सारा जो है आप लोगों का ना आ, सवाल जो है पैसेज टाइप से ही आता है, तो इसको ध्यानपूर्वक आप लोग स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ लीजिए, ठीक है, क्योंकि मैं ज़्यादा नहीं पढ़ पाऊँगा तो टाइम वेस्ट होगा आप लोगों का, तो इसका स्क्रीनशॉट लेकर या फिर वीडियो रोक करके आप पढ़ सकते हो। अपू के साथ ढाई साल पाठ का लेखक कौन है? अब ये जो पाठ का लेखक है ये हो जाएगा कृष्ण सोबती। फिल्म का काम कितने साल चलने वाला था? अब ये जो फिल्म का काम चलने वाला था ये ढाई साल चलने वाला था। नेक्स्ट क्या है, चुन्नी बाला देवी कितने साल की थी? चुन्नी बाबा देवी जो थी वो कितने साल की थी? तो अस्सी साल की थी। बच्चे किसकी भूमिका निभाने वाले थे? तो बच्चे जो थे अपू और दुर्गा की भूमिका निभाने वाले थे। फिर नेक्स्ट देखिएगा, निम्नलिखित प्रश्नों का सही विकल्प चाहिए। ये पाठ्य पुस्तक से गलता लोहा का मोहन किसका चहेता शिष्य था? तो ये जो शिष्य था वो त्रिलोक सिंह का था, ठीक है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में विदाई संभाषण पाठ में किसकी विदाई की चर्चा की गई है? तो यहाँ पर जो लॉर्ड कर्जन की विदाई की। रजनी किस प्रकार की नारी है? तो रजनी यहाँ पर जो नारी है याद रखिएगा, ये रजनी जो है वो संघर्षशील, अन्याय के विरोधी और निर्भीक, यानी इनमें से सभी हो जाएगा। सपीती नदी किस नदी में मिलती है? तो सपीती नदी जो है वो सतलुज नदी में मिलती है। नेक्स्ट है आपका जामुन का पेड़ कृष्णचंद्र की एक प्रसिद्ध कथा है, तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन दो हास्य व्यंग्य। राजस्थान की रजत बूंदे पाठ में किस समस्या की ओर संकेत किया गया है? तो ये किया गया है पानी की संकेत संकट की ओर। लता मंगेशकर किस सुप्रसिद्ध गायक की बेटी थी? तो लता मंगेशकर जो बेटी है दीनानाथ मंगेशकर की बेटी थी। तो यहाँ पर आइए अगले सवाल पे, पालर पानी किसे कहते हैं? तो पालर पानी कहा जाता है बरसात से मिलने वाले जल को, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए कि बेबी हलदार को लिखने के लिए किसने उत्साहित किया था? तो बेबी हलदार को लिखने के लिए जो उत्साहित किया था वो तातुस ने किया था। किसको किया? तातुस ने किया था। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी वाले आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। साथ ही साथ आप अपने WhatsApp group को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि कभी-कभी लिंक नहीं जाता है तो हम आपको व्हाट्सअप के माध्यम से सूचित करते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में। Thank you.